Hello friends, welcome to online study point. आज के इस वीडियो में हम देखेंगे General science का पार्ट 12, जिसमें हम डिस्कस करेंगे 30 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो आपके आने वाले सभी एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होंगे। दोस्तों सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। अगर पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर करिए और Online Study Point को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। दोस्तों इससे पहले मैंने 1 से 11 पार्ट बनाया है, आप लोग उसको बिल्कुल देखना ना भूलिएगा क्योंकि वो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और इस वीडियो की PDF आप Telegram से भी प्राप्त कर सकते हैं। चलिए देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, निम्न में से झूठ पता लगाने वाला यंत्र यानी कि इंस्ट्रूमेंट कौन सा है? तो ये इंस्ट्रूमेंट है पॉलीग्राफ। ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट होगा। अब देखिए पॉलीग्राफ के द्वारा झूठ का पता लगाया जा सकता है, एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जिससे हम कोई भी अगर झूठ बोल रहा है वो पता लगा सकते हैं। तो देखिए इस मशीन को, इस यंत्र को, इंस्ट्रूमेंट को लाई डिटेक्टर मशीन भी कहते हैं और इसकी खोज की थी 1920 में, में जॉन अगस्टस ने इसकी खोज की थी। और इस मशीन के द्वारा हार्ट रेट, ब्लड प्रेशर और दिमाग के जो सिग्नल है उसको पढ़ा जाता है। जब ये मशीन किसी व्यक्ति के ऊपर लगाया जाता है तो उनसे लगातार क्वेश्चन पूछा जाता है और उनके दिमाग के जो सिग्नल है उनको रीड किया जाता है और उसके अकॉर्डिंग जो हार्ट रेट है, अगर वो झूठ बोलता है तो उसकी हार्ट रेट और ब्लड प्रेशर ये बढ़ जाता है। तो इस तरह से पता लगाया जा सकता है कि वह व्यक्ति झूठ बोल रहे हैं। देखिए इसके अलावा यहाँ पे हमने देखा कि सिस्मोग्राफ, ऑडियोमीटर और एनीमोमीटर क्या होता है। देखिए सिस्मोग्राफ एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जिसके द्वारा भूकंप यानी कि अर्थक्वेक को रिकॉर्ड किया जा सकता है और ऑडियोमीटर से ध्वनि की तीव्रता, तीव्रता को जो है मापा जा सकता है और एनीमोमीटर जिससे हम विंड की स्पीड को नापते हैं, वायु की गति को नापते हैं। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन, अस्त होता हुआ सूर्य लाल क्यों दिखाई देता है? तो देखिए जब सूर्य जो है डूबता है यानी कि उस समय हमें लाल क्यों दिखाई देता है, इसका मेन कारण है प्रकीर्णन के कारण यानी कि स्कैटरिंग के कारण होता है। देखिए स्कैटरिंग क्या होता है, जब भी कोई प्रकाश यानी कि लाइट किसी भी मीडियम से गुजरती है तो उस मीडियम के जितने भी धूल कण या अत्यंत बहुत ही छोटे-छोटे जो कण होते हैं, पार्टिकल्स होते हैं, वो प्रकाश को, लाइट को स्कैटर कर देता है, उसको अलग-अलग डायरेक्शन में प्रसारित कर देता है, जिसके कारण हम देखते हैं कि प्रकाश, प्रकाश का जो रंग होता है वो लाल हो जाता है। ठीक है, इसके लिए हम देखते हैं कि अस्त होता हुआ सूरज लाल दिखाई देता है और ये स्कैटरिंग के कारण ही दिखाई देता है। अगला क्वेश्चन है, पानी का घनत्व यानी कि डेंसिटी किस टेम्परेचर पर अधिक होता है? तो पानी का टेम्परेचर सबसे अधिक होता है 4 डिग्री सेल्सियस पर पानी का टेम्परेचर सबसे अधिक होता है। देखिए पानी के जो टेम्परेचर है रूम टेम्परेचर पर हम देखते हैं जब इसको गर्म करते हैं सबसे पहले वो धीरे-धीरे, अ, उसकी डेंसिटी बढ़ती है और लेकिन 4 डिग्री सेल्सियस पर इसकी डेंसिटी सबसे ज़्यादा होती है। देखिए एक्चुअल में जल का जो घनत्व होता है, जो डेंसिटी है वो टेम्परेचर पर निर्भर करता है, इसीलिए हम देखते हैं कि जो टेम्परेचर के साथ साथ उसका एक टाइम पर ये इसकी जो 4 डिग्री सेल्सियस पर इसका जो घनत्व है, डेंसिटी है, सबसे ज़्यादा होती है।
अगला क्वेश्चन है, अंडा मृदु जल यानी कि नरम पानी में डूब जाता है परंतु नमक के सांद्र यानी कि कॉन्सेंट्रेट घोल में तैरता क्यों है? तो देखिए इसका मेन रीज़न है जो नमक का जो घोल है उसकी डेंसिटी अंडे की डेंसिटी से बहुत ज़्यादा होती है, जिसके कारण ये हम देखते हैं कि हमने इससे पहले भी सेशन में देखा था कि जब भी कोई सघन होगा, कोई मीडियम और कोई विरल होगा, इस तरह से कोई भी डेंसिटी जिसकी ज़्यादा होगी और जिसकी कम होगी, हमने देखा कि पानी पे पेट्रोल तैरता था, उसका भी यही रीज़न था। तो यहाँ पे भी यही रीज़न है कि नमक के घोल का घनत्व अंडे के घोल से घनत्व है, इसलिए अंडा नमक के घोल में तैरता है परंतु नॉर्मल मृदु पानी में ये डूब जाता है। आप लोग कमेंट करके एक चीज़ ये बताइए कि नरम पानी और हार्ड पानी में क्या डिफरेंस है, एक वर्ड में आप एक सेंटेंस में आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, पार्सेक किसका यूनिट है, मात्रक है? तो देखिए पार्सेक डिस्टेंस यानी कि दूरी का मात्रक है। देखिए बहुत ही लंबी दूरी डिस्टेंस को जैसे खगोलीय जो वैज्ञानिक होते हैं वो लोग इसका यूज़ करते हैं, जो तारों के बीच सितारों की दूरी दूरी को नापने का एक यंत्र है जो पहले ही इसका यूज़ किया था पार्सेक। और देखिए यहाँ पे हमने देखा कि डेसिबल ज्योति फ्लक्स यानी कि ल्यूमिनस फ्लक्स और क्यूरी ये किसका मात्रक है? देखिए डेसिबल से ध्वनि की तीव्रता की एक यूनिट है और ल्यूमिनस है ज्योति फ्लक्स यानी कि हमने देखा कि ल्यूमिनस फ्लक्स। और क्यूरी रेडियो एक्टिव धर्मिता को जो है रेडियो एक्टिव धर्मिता को नापा जाता है क्यूरी के अंदर। तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट कुछ यूनिट्स हैं, आप ध्यान रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, स्वचालित कलाई घड़ी में ऊर्जा यानी कि एनर्जी कहाँ से मिलती है? जो हमारे हाथ की जो कलाई की घड़ी होती है, पहले ये यूज होता था, अब तो सारी घड़ियाँ कॉर्ड्स की हो गई है जिसमें सेल लगती है, बैटरी लगती है, लेकिन पहले के टाइम पे इस तरह की घड़ी होती थी जो अपने आप चलती थी। तो उसमें एनर्जी कहाँ से आती थी? वो हमारे हाथ के विभिन्न संचालन से आता था, जैसे कि हमारे हाथ में हम जो भी एक्टिविटी होती थी उसके कारण। देखिए कि उस घड़ी में एक फ्लाइंग व्हील होता था, जैसे हमारा हाथ मूवमेंट करता था उसके उसमें क्या होता कि एक स्प्रिंग में वो इस घूमने की वजह से एक एनर्जी उसमें इकट्ठी हो जाती थी और उसके द्वारा ये घड़ी चलती थी। और जैसे ही हम उसको निकाल के रख देते थे हाथ में तो उसको वो घड़ी बंद हो जाती थी। इसलिए जब भी घड़ी बंद होती थी लोग उसको पहन के चलना शुरू करते थे। अगला क्वेश्चन है, एक बैरल में कितने लीटर होते हैं? तो एक बैरल में 159 लीटर होते हैं, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा। देखिए कई बार एग्जाम में पूछा गया है, इसको ध्यान रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, साइकिल चलाने वाला मोड़ लेते समय क्यों झुकता है? देखिए साइकिल चलाने वाला मोड़ पे इसलिए झुकता है ताकि गुरुत्व केंद्र आधार के अंदर बना रहे और वो गिरने से बच जाए। यानी कि देखिए अब अगर पानी की बाल्टी लेते हुए चलेंगे तो आप एक तरफ झुक जाते हैं, इसी तरह इसको गुरुत्वाकर्षण का जो केंद्र है उसको बैलेंस करने के लिए साइकिल चलाने वाला मोड़ पर मोड़ लेते समय झुक जाता है। तो इसका मेन रीज़न है कि इसके जो गुरुत्व केंद्र है उसको आधार के अंदर उसको बैलेंस करने के लिए एक ऐसा करते हैं।
अगला क्वेश्चन है, वॉशिंग मशीन किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो देखिए वॉशिंग मशीन हमारा कार्य करता है कि अपकेंद्रण के कारण, जिसको कहते हैं सेंट्रीफ्यूज के कारण होता है। ऑप्शन नंबर सी इसमें करेक्ट होगा। तो सेंट्रीफ्यूज एक्चुअल में अपकेंद्रण होता क्या था कि कोई भी वस्तु अगर गोल गोल घुमाया जाएगा, आपने देखा होगा कि इस तरह के झूले जब फिगर में देख रहे हैं, इस तरह के झूले हैं या कोई भी ऐसी चीज़ जिसको अगर गोल गोल घुमाया जाएगा तो उस पर एक बल उत्पन्न होता है और उस बल के कारण वो चीज़ बाहर की ओर जाती है। जैसे आप देखेंगे कि स्टार्टिंग में ये सीधे सीधे रहती है ऐसे, लेकिन जैसे जैसे घूमती है तो इसकी जो ये दूर दूर तक जाती है। तो गोल गोल घूमने पर उसकी एक प्रवृत्ति हो जाती है, इसके एक बल होता है जिसको हम अपकेंद्रीय बल कहते हैं, यानी कि वो केंद्र से दूर की ओर जाता है, ठीक है। तो इस बल के कारण जो है इसी तरह इसी सिद्धांत पर ही कार्य करता है हमारा वॉशिंग मशीन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन सा मिश्रण यानी कि मिक्सचर कोल गैस कहलाता है? तो देखिए इसमें कोल गैस कहलाता है, ऑप्शन नंबर सी इसमें राइट होगा। H two C H four और सी ओ के जो मिक्सचर है उसको कोल गैस कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सुरक्षा की दृष्टि से खाना पकाने वाली एलपीजी गैस सिलेंडर में क्या भरकर गैस को गंधयुक्त बनाया जाता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, मरकैप्टन को जो है इसमें भराया जाता है गैस में, ताकि ताकि गैस लीक होने पर लोगों को पता लगे कि उनकी गंध लोगों तक जाए और उससे सुरक्षा की दृष्टि से इसको भरा जाता है। देखिए यहीं पे अगर ब्यूटेन एलपीजी में जो हमारे उसमें जो सिलेंडर होते हैं इसमें एलपीजी में ब्यूटेन गैस भरा जाता है, ठीक है। देखिए एलपीजी का फुल फॉर्म होता है लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस और इसमें जो एलपीजी सिलेंडर होता है उसमें ब्यूटेन भरा जाता है। और देखिए प्रोड्यूसर गैस यहाँ पे हमने ऑप्शन इसमें सेकंड में देखा, प्रोड्यूसर गैस जो होता है कार्बन मोनोऑक्साइड और नाइट्रोजन के गैसीय मिक्स मिक्सचर को प्रोड्यूसर गैस कहा जाता है। और जो मीथेन है वो गोबर गैस या प्राकृतिक गैस के रूप में हम इसको जानते हैं। अगला क्वेश्चन है, कौन सा ईंधन यानी कि फ्यूल सबसे कम पर्यावरण प्रदूषण उत्पन्न करता है? तो कौन सा ऐसा जो फ्यूल है सबसे पॉल्यूटेंट कम है, यानी कि हमारे एनवायरनमेंट को सबसे कम पॉल्यूशन उत्पन्न करता है, वो है हाइड्रोजन। ऑप्शन नंबर डी इसमें करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, क्षार धातु यानी कि एल्काई मेटल्स को आवर्त सारणी यानी कि पीरियडिक टेबल के किस समूह यानी कि ग्रुप में रखा गया है? तो क्षार धातु एल्काई मेटल को हमारे आवर्त सारणी में पीरियडिक टेबल में किस ग्रुप में रखा गया? तो इसका राइट आंसर है option number B, one A में इसको रखा गया, वन ए ग्रुप में इसको रखा गया। देखिए यहीं पे अगर हम बात करें जो शून्य समूह है, जीरो ग्रुप है, उसमें अक्रिय तत्व जो इनएक्टिव जो सब्सटेंस है उसको रखा गया हमारा शून्य ग्रुप में। अगला क्वेश्चन है, भूरा कोयला यानी कि ब्राउन कोल किस नाम से जाना जाता है? तो लिग्नाइट को ब्राउन ब्राउन कोल के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, सबसे भारी धातु यानी कि हैवी मेटल कौन सी है? देखिए सबसे हैवी मेटल होती है ऑस्मियम, सबसे हैवी मेटल होती है। और यहीं पे अगर लिथियम की बात करें तो लिथियम सबसे हल्की धातु में आता है लिथियम। तो ये दोनों चीज़ आप ध्यान रखेंगे, भारी जो हमारे मेटल है वो है ऑस्मियम और सबसे हल्की मेटल है इनकी जो लाइट मेटल है वो है हमारा लिथियम।
अगला क्वेश्चन है, प्रत्येक आवर्त का अंतिम सदस्य क्या होता है? यानी कि प्रत्येक आवर्त का जो अंतिम सदस्य होता है, मेंबर होता है, वो होता है एक निष्क्रिय गैस, यानी कि इनएक्टिव गैस होती है। और प्रथम जो सदस्य होता है उसका एक क्षार धातु होती है, यानी कि एल्काई मेटल होती है प्रत्येक आवर्त का प्रथम सदस्य। तो ये दोनों चीज़ कई बार एग्जाम में पूछा गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस विधि द्वारा कपूर को शुद्ध किया जा सकता है, किया जा सकता है? तो देखिए, कपूर को शुद्ध करने के लिए ऊर्ध्वपातन का प्रयोग किया जाता है, यानी कि एलिवेशन। देखिए, ऊर्ध्वपातन यानी कि एलिवेशन क्या होता है कि किसी भी सॉलिड पदार्थ को द्रव में यानी कि लिक्विड में कन्वर्ट हुए वो वाष्प में चेंज होता है, यानी कि वो गैसेस फॉर्म में चेंज हो जाता है, उसको हम ऊर्ध्वपातन या एलिवेशन कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, एल्किन का सामान्य सूत्र क्या है? देखिए, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार यहाँ से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया है। तो इसका राइट आंसर है option number A, C N H two N, इसका एल एल्किन का फॉर्मूला है। देखिए, यहीं पर अगर बात करें एल्केन का फॉर्मूला है C N H two N H N plus two है, और जिसको हम संतृप्त हाइड्रोकार्बन भी कहते हैं, और एल्काइन का फॉर्मूला है C N H two N minus two होता है। ठीक है, तो ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, ऐसे कार्बनिक यौगिक यानी कि कार्बनिक कंपाउंड जिनके अणुसूत्र समान, अणुसूत्र समान परंतु संरचनात्मक सूत्र भिन्न होते हैं, उनको क्या कह लेते हैं? देखिए, जो ऐसे कार्बनिक कंपाउंड है जिनके अणुसूत्र जो है समान होते हैं परंतु संरचनात्मक, संरचनात्मक तो इनके संरचनात्मक सूत्र भिन्न होते हैं, तो इनको समायवी तत्व कहते हैं। ऑप्शन नंबर ए इसमें हमारा करेक्ट होगा। तो उनके स्ट्रक्चर फॉर्मूला जो है अलग-अलग होते हैं, लेकिन इनके जो अणुसूत्र होते हैं वो समान होते हैं, तो इनको समायावी तत्व कहते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, द्रव सोना यानी कि लिक्विड गोल्ड किसे कहते हैं? तो ये कहते हैं पेट्रोलियम को जो है द्रव सोना कहा जाता है। ऑप्शन नंबर डी इसमें हमारा करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, अपुष्पी पादपों यानी कि जैसे ऐसे प्लांट जिसमें फूल नहीं लगते को किस वर्ग में रखा गया है? तो देखिए, इनको रखा गया है क्रिप्टोगेम्स में रखा गया। अगर यहीं पे हम बात करें कि ऐसे प्लांट जिसमें फूल लगते हैं उनको रखा गया फैनरोगेम्स में। ठीक है, तो फ्लावर युक्त जो प्लांट्स हैं उनको फैनरोगेम्स और जिनमें फ्लावर नहीं होते उनको क्रिप्टोगेम्स में रखते हैं। अगला क्वेश्चन है, आलू में मोज़ेक रोग किसके द्वारा होता है? तो आलू में मोज़ेक रोग विषाणु यानी कि वायरस के द्वारा होता है मोज़ेक रोग आलू में। अगला क्वेश्चन है, विश्व का सबसे अधिक तेजी से बढ़ने वाला पादप यानी प्लांट कौन सा है? तो विश्व में पूरे सबसे अधिक जो बढ़ने वाला जल्दी बहुत तेजी से बढ़ता है वो है जल हयासिंथ। देखिए, इसमें आपने कहीं भी देखा होगा कि इस तरह के फिगर में देख रहे हैं कि इस तरह के जो पौधे हैं, प्लांट हैं, जहाँ पे जल अधिक मात्रा में पाई जाती है वहाँ पे अपने आप उगती है, ये बहुत ही जल्दी जो है बढ़ते हैं। ठीक है, तो इसको याद रखेंगे।
जल हयासिंथ ये एक तरह का जल में पाई जाने वाली प्लांट है जो बहुत तेज़ी से बढ़ती है। अगला क्वेश्चन है, सर्वाधिक जैव विविधता यानी कि बायोडाइवर्सिटी कहाँ पाई जाती है? तो सबसे ज़्यादा बायोडाइवर्सिटी यानी जैव विविधता पाया जाता है हमारा उष्ण कटिबंधीय वन, यानी कि इसको हम कहते हैं ट्रॉपिकल फॉरेस्ट में ये पाया जाता है सबसे ज़्यादा बायोडाइवर्सिटी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कौन सी रचना जंतु कोशिका यानी कि एनिमल सेल को वनस्पति कोशिका यानी कि जो हमारा प्लांट सेल होता है उनसे डिफ्रेंशिएट करता है? तो कौन सी ऐसी चीज़ है? वो है सेंट्रियोल्स। ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट होगा। तो इन दोनों को डिफ्रेंशिएट करता है एनिमल सेल और प्लांट सेल को डिफ्रेंशिएट करता है सेंट्रियोल। अब इस फिगर में देखेंगे कि ये दोनों तरह के सेल है। देखिए ये है सेंट्रियोल्स, ठीक है, यहाँ पे देख रहे हैं ये जो है प्लांट सेल में नहीं पाया जाता लेकिन एनिमल सेल में ये पाया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस प्रकार के ऊतक यानी कि टिश्यू हमारे घाव को भरने में सहायक होते हैं? तो ये हमारा एपिथेलियम, एपिथेलियमी एक तरह के हमारे टिश्यू होते हैं जो हमारे घाव को भरने का कार्य करते हैं। ऑप्शन नंबर सी इसमें करेक्ट होगा। देखिए यहाँ पे एक वसा में ऊतक हम देखते हैं जो हमारी शरीर को गर्मी रखने का काम करते हैं, जिसको हम एडिपोज भी कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य की त्वचा यानी कि स्किन सबसे मोटी कहाँ पर होती है? तो सबसे हमारी स्किन सबसे मोटी होती है तलबों पर। ये देखेंगे कि तलबों पर सबसे हमारी मोटी स्किन पाई जाती है, इस तरह आप देखेंगे फिगर में। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, मनुष्य के शरीर में सबसे लंबी कोशिका यानी कि सेल कहाँ होती है? तो ये सबसे लंबी सेल जो होती है हमारी तंत्रिका कोशिका यानी कि हमारी नर्व सेल में पाई जाती है। और सेल की स्टडी करते हैं हम साइटोलॉजी के अंतर्गत। और यहाँ पे मस्ट कोशिका दिया है ऑप्शन नंबर सी में, मस्ट कोशिका हमारी संयोजी ऊतक में पाई जाती है। अगला क्वेश्चन है, फेफड़ों यानी कि लंग्स को ढकने वाला आवरण यानी कि कवर को क्या कहते हैं? तो हमारी फेफड़ों को, फेफड़े जो होते हैं लंग्स, वो एक तरह के आवरण कवर से ढका हुआ होता है जिसको हम कहते हैं प्लूरिया कहते हैं। अब इस फिगर में देखेंगे कि सेल इसमें एक आउटर प्लूरिया होता है और एक इनर होता है, इसमें दो लेयर होती हैं। आप देखेंगे ये हमारा फेफड़ा है, लंग्स हैं, उसके बाहर वाला एक आउटर लेयर है, इसको जो हम पेरिटल प्लूरिया कहते हैं, और जो अंदर वाला है उसको कहते हैं विसरल प्लूरिया कहते हैं। तो एक इनर एक आउटर, दो लेयर पाई जाती हैं। देखिए यहाँ पे ऑप्शन में एक बी ऑप्शन में दिया गया है डेंटाइन। देखिए डेंटाइन हमारी दांतों की जो आंतरिक हिस्सा है उसको हम डेंटाइन कहते हैं, और ये दांतों के मुख्य भाग, एक मुख्य रूप के रूप में होता है कि डेंटाइन। चलिए अगला आज का लास्ट क्वेश्चन है, किस रोग की पहचान के लिए बीएमडी परीक्षण किया जाता है? तो बीएमडी यानी कि बोन, बोन मिनरल डेंसिटी कहते हैं, जिसको हम कहते हैं बीएमडी परीक्षण किया जाता है। ऑस्टियोपोरोसिस नाम की बीमारी के लिए इसकी परीक्षण किया जाता है, टेस्ट किया जाता है। देखिए यहाँ पर एड्स के लिए किया जाता है टेस्ट, एलाइजा टेस्ट किया जाता है।
और देखिए ऑस्टियोपोरोसिस एक प्रकार की ऐसी हड्डी रोग है जिसके कारण जिससे होने से फ्रैक्चर होने का खतरा बढ़ जाता है। दोस्तों वीडियो बनाने में बहुत ही मेहनत लगता है, तो आप लोग प्लीज़ इसको शेयर जरूर करिएगा अपने स्टडी ग्रुप में, अपने दोस्तों के बीच में। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर करिएगा, लाइक करने में आप लोग बहुत ही कंजूसी करते हैं। इसके अलावा Online Study Point के 28 राज्य और 9 यूटी के स्टैटिक और करंट जीके को जीके का PDF आप नीचे गए दिए गए लिंक से प्राप्त कर सकते हैं। तो thank you for watching this video, have a wonderful day ahead.